Friends, आज की इस video में हम एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आए हैं जो कि आपकी डेली लाइफ को बहुत ज़्यादा आसान कर देगा। तो आज हम यहाँ पर एक electric mop लेके आए हैं। मोप यानी कि फ्लोर के ऊपर हम जो पोचा लगाते हैं उसको हम मोप बोलते हैं। तो ये जो मोप है वो अगारो कंपनी की साइड से आता है। आज की इस video में हम ये देखने वाले हैं कि इस electric mop के क्या क्या फीचर है, क्या क्या फंक्शंस है, कहाँ कहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं और इसका यूज़ करने का कैसा तरीका रहने वाला है, और ये भी देखने वाले हैं कि आप इसको कहाँ से खरीद सकते हैं और कितना इसका बेनिफिट देखने को आपको मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके क्या क्या इसके बॉक्स के ऊपर हाईलाइट फीचर दिए गए हैं, उसके बाद हम इसको अनबॉक्स करके आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ये electric mop है वो इस प्रकार की पैकिंग के अंदर आता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे ऊपर अगारो की ब्रांडिंग की हुई है, electricspinmop दिखा हुआ है, water spray and mopping all types of floor, यानी कि किसी भी प्रकार का फ्लोर हो उसके ऊपर ये मोपिंग करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साल की इसके साथ में वारंटी देखने को मिल जाएगी, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर इसकी एक इमेज बना रखी है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगर हम इसके दूसरी साइड फीचर की बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसके जो मोपिंग के जो इसके अंदर ब्रश वगैरह चलने वाले हैं उनके जो आरपीएम है 150 आरपीएम रहने वाले हैं, एक सौ पिचहत्तर एम एल का वाटर टैंक रहने वाला है, स्वेल हैंडल रहने वाला है, एडजस्टेबल एक्सटेंशन ट्यूब इसके अंदर देखने को मिलेगी, फ्रंट एलईडी लाइट आपको देखने को मिलेगी और ये एक लाइट वेट और पोर्टेबल है। अभी हम देखते हैं इसके अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिलता है। तो चलिए हम जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसकी जो पैकिंग है वो बहुत ज़्यादा प्रीमियम दी गई है और इसकी जो असेंबली है वो बहुत ज़्यादा दी गई है। अभी हम इनको एक एक करके बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद हम दिखाते हैं कि इसके साथ में क्या क्या असेंबली है और किस तरह से इसको इंस्टॉल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं electric mop को हमने अनबॉक्स कर लिया है अच्छे वे में। तो सबसे पहले इसके साथ में इस तरह का एक एक कार्ड देखने को मिलेगा जो कि एक वारंटी कार्ड है। इसके बैक साइड में आप देखेंगे, अगर आप इसकी ऑनलाइन वारंटी रजिस्टर करवाते हैं तो आपको छः महीने की वारंटी एक्स्ट्रा देखने को मिलेगी, यानी कि एक साल की इसके साथ में मिलती है और छः महीने की आप ऑनलाइन करते हैं तो डेढ़ साल की हो जाएगी, यानी कि वन पॉइंट फाइव ईयर। उसके साथ में आपको एक ये भी देखने को मिलता है जो कि एक यूज़र मैनुअल है। इसके ऊपर भी आप देख सकते हैं एक साल की वारंटी है और इसका मॉडल नंबर है, आइटम नंबर है।
और इसके अंदर इसकी किस तरह से कौन सा पार्ट का क्या नाम है, कैसे इसको इंस्टॉल करना है, कहाँ कहाँ पे इसको यूज़ करना है, कैसे चार्जिंग करना है, सारी जानकारी इसके अंदर दी गई है। तो अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसके साथ में आपको एक ये कंटेनर देखने मिलेगा जो कि इसके अंदर वाटर लेवल को मेंटेन करेगा, जो कि एक ये मेजरिंग कंटेनर है। इसको हम साइड में रखते हैं। इसको चार्जिंग करने के लिए एक चार्जिंग अडेप्टर दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये दो पैड आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसके अंदर आपको पैड ऑलरेडी देखने को मिलेंगे। अगर मान लीजिए ये वाले ख़राब हो जाते हैं काफ़ी यूज के बाद, तो आप इनकी मदद से इनको चेंज कर सकते हैं। यानी कि ये भी बहुत अच्छी बात है कि इसके साथ में आपको दो पैड एक्स्ट्रा देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये इसका हैंडल है और ये इसकी एक्सटेंड करने वाली रोड है। आप ये मत सोचना कि ये रोड इतनी लंबी है, आप इस रोड को बहुत ज़्यादा लंबा भी कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है। आप ये बटन दबाएंगे, बटन की मदद से आप इसको अपने अकॉर्डिंग छोटी बड़ी कर सकते हैं। अभी आपको इंस्टॉल किस तरह से करना है, इस हैंडल के अंदर आपको क्या करना है, ये जो पिन दी गई है इस पिन को आपको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद ये पिन इस होल के अंदर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगी और ये रेडी हो जाएगी। और आगे की साइड में आपको ये इस तरह का वायर कनेक्टर देखने को मिलेगा जो कि आपको मेन यूनिट के अंदर लगाना है। अभी अब इसको साइड में रखते हैं, हम दिखाते हैं आपको इसकी मेन यूनिट। तो आप देख पा रहे हो फ्रेंड्स कितनी बढ़िया तरीके की इसकी फिनिशिंग दी गई है। बहुत ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का ये electric mop दिया गया है। मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है ये। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके अंदर एक पानी का कंटेनर है। इसके अंदर आप पानी, शैम्पू, फिनाइल वगैरह जो भी डालना है आपको, आप इसके अंदर डाल के मोपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो वायर कनेक्ट करनी है, इस फीमेल हेडर के अंदर वायर कनेक्ट करनी होती है आपको। और इसके अंदर आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ से आपको इसके अंदर की जो बैटरी है वो चार्ज करनी है। इसके फ्रंट की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार एलईडी लाइट भी देखने को मिलेगी। जो स्प्रे करने वाला है पॉइंट वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और ये इसके दोनों पैड हैं वो एक दूसरे के डायगनली घूमने वाले हैं। अगर ये आपको धुलने हैं तो आपको क्या करना है, इस तरह से उतार देना है और आप इसको धो के दोबारा से इसके ऊपर चिपका सकते हैं और ये काम करने लग जाएगी। इसके अंदर ये जो मोटर है वो बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी की मोटर दी गई है।
इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं इसको यूज़ करना। और यहाँ पर इसकी फ्रंट साइड से लुक देखेंगे ना, बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक इसका इंडिकेटर भी दिया गया है फ्रेंड्स, और यहाँ पे अगारो कंपनी की ब्रांडिंग की हुई है। अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसका जो वायर कनेक्टर है वो वायर कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस कनेक्टर को आपको अपने अकॉर्डिंग मतलब देखने के बाद इसको सेट करना है। तो ये देख सकते हैं ये सेट हो गया है। और इसी प्रकार से इस पर इस साइड पे भी ये पिन है, पिन आपको इस होल के अंदर एडजस्ट करनी है। तो इस तरह से इसको दबाना है और पिन को थोड़ा सा दबा के इसके अंदर प्रेस कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये पिन यहाँ पे लॉक हो गई है और इन दोनों पोचों को, इन दोनों मोपिंग पैड को हम यहाँ पे लगा देते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे लग गए हैं। अभी हम इसको एक बार ऑन करके देखते हैं। तो ऑन ऑफ करने के लिए जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ऑन ऑफ करने के लिए एक बटन दिया गया है और ये एलईडी लाइट के लिए इसका बटन दिया गया है। तो सबसे पहले हम इसको ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसका रेड इंडिकेटर भी ऑन हो गया है और ये जो मोपिंग है वो चलने लगे हैं एक दूसरे के विपरीत है। ये इस साइड चल रहा है तो ये इस साइड चल रहा है, ठीक है। और आगे की लाइट भी आप देख सकते हैं जल रही है, ठीक है। अगर आपको इसका हैंडल हाइट बढ़ानी है तो आप इस तरह से हैंडल की हाइट बढ़ा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा लंबी इसकी लेंथ हो जाती है। फ्रेंड्स ये जो ऊपर के दोनों बटन थे ये तो ऑन ऑफ का बटन था, मैंने आपको बता दिया है। लेकिन जो ये बटन है फ्रेंड्स वो लाइटिंग का नहीं है। लाइटिंग तो इसी के साथ में ऑलरेडी ऑन हो जाती है, लेकिन जो ये बटन है वो इसके अंदर जो पानी डलता है उसको स्प्रे करने के लिए है। यानी कि मान लीजिए कहीं पे हमें स्प्रे की ज़रूरत है तो हम इसको दबाएंगे तो ये स्प्रे करेगा, अगर हम इसको नहीं दबाएंगे तो स्प्रे नहीं करेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स यूज करने से पहले क्या करना है, यहाँ पे हमें पानी डालना है। तो पानी के लिए इस तरह का ये कप दिया गया है, मेजरिंग कप है, ठीक है। इसके अंदर से हमें क्या करना है, आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके साथ में ये दिया है तो आप इसके साथ में भी डाल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसके साथ में इसको, इसको फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसके अंदर हमने दो तो ये कप फुल भर के डाल दिया है और एक ये हाफ कप इसके अंदर डाला है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं फुल हो गया है। अभी हम इसका ऊपर का जो कैप कप है इसको बंद कर देते हैं और अब हम इसको यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका ऑन का बटन दबाएंगे तो ये चलना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अभी हम आपको स्प्रे करके दिखाते हैं।
तो जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसकी जो पानी की बूंदें हैं आपको कैमरे के अंदर दिखाई दे रहा होगा, काफ़ी सारी बूंदें यहाँ पे आप देख सकते हैं, पानी आ गया, फेंक रहा है ये, और इस तरह से ये इसको क्लीन करता हुआ चलेगा। आगे की साइड में स्प्रे कर रहा है, ठीक है। जब हम बटन दबाएंगे तभी ये स्प्रे कर रहा है और आप इसको यूज कर सकते हैं बड़े ही आराम से। तो चलिए अभी हम अपने फ्लोर को क्लीन करके आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जो हमारे किचन का फ्लोर है वो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है, जैसे कि चाय वगैरह कुछ ना कुछ यहाँ पे गिरा हुआ है। और आज हम इस फ्लोर को इस electric mop की मदद से क्लीन करके आपको दिखाने वाले हैं कि कितना ये इफ़ेक्टिव है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि भी आपने वीडियो के अंदर देखा, हमने इस वीडियो में आपको इस electric mop के सबसे पहले फीचर बताए, उसके बाद में फंक्शंस बताए, कैसे काम करता है, कैसे इंस्टॉल किया जाता है, कहाँ कहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। फाइनली हमने ये यूज़ करके भी आपको दिखाया है। मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव प्रोडक्ट लगा है। अगर आप ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका ख़रीदने का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इसको डायरेक्ट अमेज़ोन से ख़रीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगारो का ये electric mop कैसा लगा। वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करके बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।